जी पार्ट टू स्टार्ट हो गया। जी आप बोलें क्वेश्चन कोई। जी बेटा। आपको पता लग रहा था ना, तो फिर कैसा लगा सवाल? अब के एल वाला सवाल आपने इस तरह से पूरा करना है और कल अब मैंने चेक करना है in all due respects and aspects, सब नोट्स समेत मैं चेक करूंगा। के एल का सवाल इसलिए इंपॉर्टेंट है कि उसका भी सोल्यूशन किताब में इसी तरह से अवेलेबल नहीं है। उसका भी ये नोट सिर्फ बनवा दिया, ये वर्किंग बनवा दी थी आपसे, अगला काम आपको खुद करना पड़ेगा, तो प्लीज़ करके आइएगा, ठीक है जी बेटा। एक मिनट मैं ज़रा सफाई कर लूँ क्लास की, मेरे ख्याल से एक मिनट रुकें आप जी। क्वेश्चन कोई बोला, कोई बोलता हुआ नजर आया तो क्लास से बाहर जाएगा, मैं बता रहा हूँ, बहुत हो गई जी बेटा। एक मिनट, यहाँ से पहले कोई सवाल आया है?
सर ये कल जो आपने येलो वाला क्वेश्चन करवाया था सब नोट्स ही नहीं
मेरी मर्जी, टाइम नहीं था ना, कल क्लास एंड हो गई थी, कैसे बनवाते खुद सोचें। आज बनवा दिए, उसके भी सब नोट्स अब आप बना सकते हैं। सोल्यूशन में है या नहीं है किताब में देखें, सोल्यूशन में नहीं है तो फिर मुझे बनाने पड़ेंगे, फिर मैं कहता हूँ रहने दो। देखें सोल्यूशन के अंदर, ए एल के सोल्यूशन में देखें जी। अब आपका एक मिनट जी, आपका क्वेश्चन बारी बारी एंड से पहले आया था जी। एंड है, एंड है, आप एंड में बैठी हैं बेटा, सब्र करें। हाँ जी, ये दस बिल्डिंग्स हमारे पास पड़ी थी, दस बिल्डिंग्स की कॉस्ट कितनी थी? पाँच सौ। इनमें से अगर छः की निकालनी हो तो क्या करोगे? दस बटा पाँच सौ बटा दस इंटू छः, तीन सौ। ये तीन सौ रुपये की बिल्डिंग्स हमारे पास पड़ी हैं, तो कॉस्ट अकाउंट में उनकी कॉस्ट आ गई। अब यही बिल्डिंग्स की एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन चार साल की निकालनी है, तो ये कॉस्ट तीन सौ को डिवाइड बाय टेन ईयर्स किया, स्ट्रेट लाइन मेथड है ना, रिवैल्यूएशन तो नहीं की हमने, had there be no revaluation, तो ये दस से डिवाइड किया और चार साल की डेप्रिसिएशन है। अच्छा जी, अब इधर से दूसरा सवाल, आगे से सवाल आया था, इनको ज़रा जगाएं बेटा सवाल, एक्सक्यूज़ मी बेटा सवाल समझ आ गई है, नाराज़गी हो गई है, तो दोनों ही सीखने वैसे। जी बेटा इधर से और सवाल जी, और यहाँ से कोई, यहाँ से सवाल आया था, आपको भी समझ आ गई है? सुबह सारे कहो सुभान अल्लाह, कहो कहो सवाब मिलेगा। और जी किसी का सवाल नहीं है तो मैं आगे जा रहा हूं। अब ये सवाल लिखा हुआ है, फिर इधर दूसरा सवाल पियानो वाला करते हैं, किसी का और सवाल फिर आ जाए तो मुझसे पूछ लेना। चलो चलो पियानो वाले सवाल पे चलो।
कल तुम कर लेना, जाओ, you may go, may leave now. अच्छा, मेरे ख्याल में बच्चे एक दूसरे को समझा रहे हैं। चलें एक दो मिनट के लिए बोलने की इजाज़त है, मैं ज़रा दिमाग ठंडा करता हूँ। मुझे पानी पिला दो इतनी देर, नहीं तो किसी ने उड़ जाना है मेरे हथों आज। हाँ हाँ ठीक है सर, खुद पिए। अच्छा, कुछ समझा रहे हैं और कुछ ने मौके का फ़ायदा उठा के यूं यूं करके बातें घर की कर रहे हैं। वो क-, चले गए ना क्लास के बाद उधर। ਭੈਣੋ ਤੇ ਭਰਾਵੋ, कोई सवाल? अगर सवाल नहीं है तो आपस में क्या लड़ाई चल रही है? मतलब वो बच्चे क्यों इतना हिम्मत नहीं करते कि मुझसे सवाल करें? मैंने कभी सवाल पूछने पे आपको मना किया है? जो साथ वाले समझ रहे हैं वो मुझसे क्यों नहीं समझ रहे? भाई क्या मसला है, नहीं समझ आई बात भाई को। ये तो छो-, यूं तो छोटी है जात बकरी की। अच्छा जी, भाई इजाज़त दे दें, अब आगे चलें। आपकी खुसर पुसर बंद नहीं होगी तो मुझे यही लग रहा है कि आपको कोई मसला चल रहा है। वैसे तो आपके मसाइल बहुत सारे चल रहे हैं, मुझे पता है। पियानो, पियानो, अच्छा, कपास के काश्तकारों के नाम अहम पैगाम। ये जो पास पेपर का सवाल था ना, मैंने उसका नाम बदल दिया था आपके टेस्ट के अंदर। असल नाम इसका है सुकी लिमिटेड, टी साइलेंट। सवाल वही है, ये मैं इसलिए दिखा रहा हूँ कि अभी थोड़ी देर बाद मैं आके आपको कहूँगा इसकी वर्किंग तक आप कर लेना। वैसे तो नोट भी इसका बना हुआ है, लेकिन मैं स्टिल वो नोट खुद बनवाऊंगा इंशाअल्लाह कल, ठीक है। लेकिन फिलहाल पियानो पे चलते हैं। अच्छा यार, ज़रा टीएस को बुला लें, ऐसे नहीं, गोस्ट ऑफ लेग्स ये टॉक्स से नहीं मानेंगे।
समझ गए यही बात का।
या अल्लाह मुझे सब्र दे दे, या अल्लाह इनमें से कोई ना कोई। अच्छा चलो बच्चों प्लीज़ टाइम ज़ाया हो रहा है, पढ़ लें थोड़ा सा। देखें जो मैंने सोचा था पहले ही उसमें से एक सवाल माइनस हो गया है, अब आप लोग और जुल्म ना ढाएं मुझ पे। सही बात है, नींद भी नहीं आती फिर रात को बंदे को ये सोच सोच के आज तो ये भी नहीं किया वो भी नहीं। बेटा पार्ट टू शुरू हो चुका हुआ है, लेकिन आज पार्ट टू ज़रा छोटा सा है, बात ज़्यादा बड़ी हुई थी, उन्होंने पॉज नहीं करवाया। अच्छा सुने, पेज नंबर 189 पे आ जाएं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसलिए है कि ये बेस बनाएगा, लेकिन जल्दी इसलिए हो जाएगा क्योंकि सिर्फ जर्नल एंट्रीज भी रीवैल्यूएशन की मांगी हुई हैं, तो मैं वर्किंग पूरी सिखा देता हूँ, एंट्रीज फिर कर लेंगे जो रिक्वायर्ड होंगी सिर्फ वो। ਅੱਜ ਜਾਂ ਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਤੇ ਜਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਗੈਰਤ ਜਾਂਦੀ ਰਹੀ ਹੈ। There is something wrong, wrong. जी हाँ, रिक्वायरमेंट में क्या है, वैसे मैं रिक्वायरमेंट बाद में पढ़ाऊंगा। सवाल किधर गया? वैसे मैं रिक्वायरमेंट बाद में पढ़ाऊंगा, लेकिन वर्किंग पूरी कर लें, फिर अगर वर्किंग पूरी हो जाए ना फिर कहीं भी जा सकते हैं आप। एंट्रीज करनी है, एंट्रीज में चले जाएंगे, नोट बनाना है, नोट बना लेंगे। सफ़ा कौन सा है जी? चलें बेटा बस बहुत हो गई, अब पिछले सवाल के असरात उम्मीद है ख़त्म हो चुके हैं, अब आप लोग खामोश हो जाएं, अब मैं बिल्कुल भी स्पेयर नहीं करूँगा आप लोगों को। चलें जी। अच्छा जी, अब दो एसेट्स थे, प्लांट और इक्विपमेंट। वन बाय वन ही देखते हैं इनको। प्लांट ख़रीदा था हमने यकम जनवरी पंद्रह को, कॉस्ट है इसकी पाँच सौ, ओरिजिनल लाइफ है दस साल और रेजिडुअल वैल्यू है साठ रुपये और मेथड है स्ट्रेट लाइन। ये साठ भी डेप्रिसिएशन के लिए यूज़ होगा, ठीक है। उसके बाद एडिशनल इंफॉर्मेशन में देखें तो वो कह रहा है कि पीएल रीवैल्यूएशन मॉडल यूज़ करता है सब्सिक्वेंट मेजरमेंट के लिए और नेट रिप्लेसमेंट मेथड यूज़ करता है, वही जो हम करते आ रहे हैं, ठीक है। अच्छा, ये तो दोनों के लिए रेलिवेंट होगी ना, लेकिन मैं फ़िलहाल येलो में सिर्फ क्या बातें चला रहा हूँ जो मेरी प्लांट से रिलेटेड है। तो ये सवाल जो दो सफ़ों में चला जाता है ना, सारी चस ख़राब हो जाती है। There is no change in useful life of plant, और अगली बात इक्विपमेंट की है, ठीक है। फिर PL transfers maximum possible amount from surplus to retained earnings on an annual basis. इसका मतलब वो ट्रांसफ़र वाली, वो इंक्रीमेंटल डेप्रिसिएशन वाली एंट्री ये लोग करते हैं। ये सवाल में लिख के बताता है क्योंकि ऑप्शन स्टैंडर्ड ने बहरहाल दिया हुआ है, लेकिन आपको जितने भी सवाल देखने को मिलेंगे आज तक कभी आई कैप ने दूसरा ऑप्शन नहीं दिया, ये काम करवाना चाह रहा होता है, ठीक है ना, तो ये लिखा होता है। अच्छा, फाइनेंशियल ईयर एंड कब का है जी?
ठीक है। अच्छा, अब ये डाटा है हमारे सामने, यकम जनवरी 15 से जो हमने शुरू करना है सवाल को, तो 16 के एंड पे रिवैल्यूएशन हो रही है, लेकिन मुसीबत ये आन पड़ी कि 31 दिसंबर 16 पर एक रिवैल्यूएशन के साथ साथ एक एस्टीमेट भी चेंज हो गया। रिवैल्यूएशन तो थी ना कि सिर्फ फेयर वैल्यू बढ़ जाती, फेयर वैल्यू पर ले जाते, पर साथ में लाइफ या रेजिडुअल वैल्यू या मेथड वगैरह में चेंज आ गई। अब estimate change is not like revaluation कि जिस दिन कर रहे हैं उसी दिन पड़ी रहे। एस्टीमेट चेंज है तो साल के पहले दिन में लेके जाना पड़ता है इसको। यानी मैंने यूँ कहा था कि जब सही पता लग गया है आपको अंदाज़ा, तो सही अंदाजे से डेप्रिशिएट करो ना, गलत वाला क्यों कर रहे हो, फिर गलत अकाउंटिंग क्यों कर रहे हो, ये तो यूज़र को धोखा देने वाली बात है। तो ये बात ज़रा मैंने आसान अल्फाज में याद करवा दी कि अगर एस्टीमेट चेंज साल के किसी भी दिन हो रहा है तो पहले दिन लेकर जाएंगे। हाइब्रिड गर्ल्स में आवाज़ तो नहीं आ रही आज? हाथ खड़ा करें, बोल रहे हैं बच्चे, हाथ खड़ा करें, बोल रहे हैं बच्चे। बच्चों मैं रिक्वेस्ट भी करके आया था कि बच्चे बोल रहे हैं, नहीं, नहीं बोलें क्लास के दौरान, ठीक है जी। क्लास के बाद अब बाकी डिस्कशन प्लीज़। अच्छा, अब रेजिडुअल वैल्यू चूँकि एस्टीमेट, रेजिडुअल वैल्यू का चेंज होना चूँकि एस्टीमेट चेंज है, तो 31 दिसंबर 16 का इंतज़ार नहीं कर सकते हम। तो 15 में तो ओरिजिनल एस्टीमेट्स के हिसाब से डेप्रिसिएशन हुई, 16 के अंदर आके हमें साल के पहले दिन ही पहले एप्लीकेबल करना पड़ेगा एस्टीमेट चेंज को। इसका मतलब हमें यकम जनवरी 16 की बुक वैल्यू चाहिए और यकम जनवरी 16 की रिमेनिंग लाइफ, खड़े होकर रिमेनिंग लाइफ चाहिए, और 16 की डेप्रिसिएशन नए एस्टीमेट के हिसाब से निकाल के फिर पहुंचेंगे 31 दिसंबर 16 पे, फिर उसको रीवैल्यू करेंगे। फिर अगले साल रीवैल्यूड अमाउंट चूंकि नई आ गई है तो वो रीवैल्यूड अमाउंट ने डेप्रिशिएट होना है, और चूंकि रीवैल्यू हो गया है रिमेनिंग लाइफ फिर निकालनी है, वही कहानी दोबारा। तो इत्तेफाक ऐसा था, इस सवाल को ऐसे डिज़ाइन किया था आई कैप ने कि हर साल, हर साल बुक वैल्यू या रीवैल्यूड अमाउंट को रिमेनिंग लाइफ पे डेप्रिशिएट करना पड़ रहा होता था बार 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 बार। तो वो सवाल को रट्टा नहीं लगा लेना कि पियानो वाले सवाल में तो बुक वैल्यू या रीवैल्यूड अमाउंट को रिमेनिंग लाइफ निकाल के डेप्रिशिएट किए जाएंगे, सवाल तो हो जाना है, कॉन्सेप्ट तो नहीं बनेगा ना। तो कॉन्सेप्ट क्या है, एस्टीमेट चेंज को साल के पहले दिन लेके जाना होता है। अब तरतीब से चलते हैं, कितने गया प्लांट, डेट, डेस, करिप, शन, मुझे बड़ा फायदा है, कॉपी पेस्ट करेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, फिलहाल ये क्या है जी, पौधा, प्लांट। अच्छा, इसको वर्किंग नहीं कहते, 8 नंबर हैं डेप्रिसिएशन के ना, तो इसको मैं रिक्वायरमेंट ए आज कह देता हूँ, ठीक है।
रिक्वायरमेंट ए, यानी यही वर्किंग हमारी रिक्वायरमेंट बन गई। अब आप कहोगे इसमें तो हमने वो, अ, कॉस्ट वगैरह बुक वैल्यू भी लिखी होती है और भी बहुत कुछ होता है, तो भाई ठीक है ना, डेप्शन भी तो इसी में लिखी होती है ना, तो बस वहीं से देख लेगा, नज़र नहीं आ रहा होगा। हाँ बस डेप शेप ना लिखना आप लोग, डेप्रिसिएशन का लफ्ज़ पूरा लिख देना। हाँ, अच्छा अच्छा जी, यकम जनवरी 2015 को, लगता है अगले मोहल्ले में आज ज़्यादा प्रॉब्लम है, हाइब्रिड में कुछ बच्चे शिफ्ट होने जा ही रहे हैं। बस निकालता तो नहीं हूँ मैं क्लास से, अब क्या कहूँ, आपके माँ बाप का हया आ जाता है, लेकिन हाइब्रिड में ज़रूर भेज देता हूँ। हाइब्रिड वाले कहेंगे तो ऐसी कितने जावांगे, आप लोग इधर इधर शिफ्टिंग ट्रांसफ़र। जी यकम जनवरी 15 पर कॉस्ट कितनी है? 500, लाइफ 10, रेजिडुअल वैल्यू 60, ये ज़रा देख लेना, तो 500 कॉस्ट आ गई। उसके बाद 31 दिसंबर 15 पर जब डेप्रीसिएशन करनी है तो 500 माइनस 60 करेंगे, डिवाइडेड बाय 10, 44। ठीक है जी। बुक वैल्यू बताएं, 456। ये बुक वैल्यू आ गई जनाब 31 दिसंबर 15 की। उसके बाद जनाब 16 के साल में दाखिल हुए और खुशी खुशी देख रहे थे कि ईयर एंड पे रिवैल्यू करना है, और दोबारा से ही चाह रहे थे कि 44 की डेप्शन यहाँ लिखें और फटाफट 31 दिसंबर 16 पे पहुंच जाएं। अगर रेजिडुअल वैल्यू में चेंज ना आता तो ऐसे ही करते, ठीक है, रावी चैन ही चैन लिख रहा होता, दोबारा वर्किंग भी कोई ना लिखता, 44 को उठा के इधर लिखते, जंप लगा के 31 दिसंबर 16 में पहुंचे होते और रिवैल्यू करते, लेकिन ऐसा ना हुआ। वो ज़माना गया जब खलील मियाँ इस तरह से फाख्ता उड़ा लिया करते थे। अब तो खलील मियाँ एस्टीमेट चेंज ईयर एंड के ऊपर आ गया है, उसको जो लेकर आना है ईयर के स्टार्ट में तो गड़बड़ेशन है। ये इंग्लिश है मेरी फास्ट वाली, ठीक है, do not bother it. Okay, तो रेजिडुअल वैल्यू 31 दिसंबर 16 पर हो गई है 78। अब इसको लेकर आना पड़ेगा हमें यकम जनवरी 16 पर, यानी कि 16, देखो रीवैल्यूएशन ने अपनी जगह नहीं छोड़नी, रीवैल्यूएशन 31 दिसंबर 16 पर ही है, हमने एसेट को 31 दिसंबर 16 पे पहुंचाना है डेप्रिशिएट करके, लेकिन एस्टीमेट चेंज आ गया तो एस्टीमेट चेंज की वजह से अब एसेट को नए एस्टीमेट वाली डेप्शन से कम करके पहुंचाएंगे, रीवैल्यूएशन के हवाले तब करेंगे कि सही एस्टीमेट से डेप्रिसिएशन हो जाए, ठीक है। तो फिर रीवैल्यूअर ने वैल्यू इकतीस दिसंबर सोलह की ही लगाई हुई है। हाँ, लेकिन डेप्रिसिएशन क्योंकि अंदाज़ा था पहले भी, अब वो अंदाज़ा सही हो गया तो हम सही अंदाजे से डेप्रिशिएट करके उसको लेके जाएंगे ताकि सही वाला गेन लॉस हमारा निकले। ठीक है, तो पहले जनाब इकतीस दिसंबर 2016 पर आपने जो डेप्रिशिएट करना है उसमें पहले तो आप क्या करते, चवालीस लिखते, यानी यही सेम लिख जाते, लेकिन चूंकि रेजिडुअल वैल्यू बदल गई तो आपने कहा अब हमें चाहिए यकम जनवरी सोलह की रीवैल्यूड अमाउंट, ये एस्टीमेट चेंज का दिन है। वैसे उन्होंने इकतीस दिसंबर सोलह लिखा हुआ था, लेकिन हम उठा के इसको भी यकम जनवरी सोलह पे ले आए। शुक्र है लाइफ नहीं थी, लाइफ होती तो एक साल ऐड भी करना पड़ता, और इसीलिए उसने दूसरे केस के अंदर लाइफ में कोई गड़बड़ नहीं की। लाइफ को उसने कहा ड्यूरिंग ड्यूरिंग, ताकि बच्चों को वो मसला ना हो जो कार्ली में आया था। ठीक है, अच्छा, अब ये चार सौ छप्पन यूज होना है और चार सौ छप्पन में से माइनस कर दोगे साठ, ये साठ ही माइनस होना होता तो ये वक्त क्यों डलता, वक्त ही क्या डला है, वक्त समझते हैं वक्त। अच्छा, प्रॉब्लम क्या हुई है, सेवेंटी एट पर रेजिडुअल वैल्यू चली गई, यही तो रिवाइज रेजिडुअल वैल्यू है, यही तो मसला है जिस वजह से चार सौ छप्पन पकड़ा है अब हमने, minus seventy six, minus seventy eight, गलती तो मैंने कोई नहीं की। अच्छा, अब रिमेनिंग लाइफ निकालते हैं, किस दिन, जिस दिन एस्टीमेट चेंज हुआ वो किस दिन हो रहा है ये। अच्छा, यहां पे नहीं अच्छा लग रहा, यहां पे वैसे हुआ तो इक्कीस दिसंबर सोलह पे था, लेकिन हम ये, ये ठीक है। ठीक है, तो यकम जनवरी सोलह पर रिमेनिंग लाइफ निकालनी, इसी दिन की बुक वैल्यू, इस दिन रिमेनिंग लाइफ। तो यकम जनवरी पंद्रह से इकतीस दिसंबर पंद्रह तक, आप लोग थके थके से क्यों हैं आज, नॉर्मल सा पढ़ा है आज भी हमने जी। तो एक साल गुजर गया रिमेनिंग जी बच्चों फोर्टी फोर नहीं लेना था, फोर्टी टू जी बच्चों फोर वन फोर। वैसे आपस की बात है, रेजिडुअल वैल्यू बढ़ी है तो डेप्रिसिएशन कम ही होनी थी। ये एस्टीमेट चेंज ने रेजिडुअल वैल्यू को बढ़ाया है और रेजिडुअल वैल्यू डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करते हुए कॉस्ट में से माइनस करते हैं डेप्रिशिएबल अमाउंट निकालने के लिए। तो अगर माइनस होने वाली फिगर बढ़ी थी तो डेप्रिशिएबल अमाउंट भी कम हुई, डेप्रिसिएशन भी कम हुई, लेकिन ये सोचने की कोई ज़रूरत नहीं थी, मैंने तो वैसे ही छेड़ा जी। बुक वैल्यू, अब जनाब एसेट बेहतरीन नए नकोर सही अंदाजे के साथ डेप्रिशिएट होकर इकतीस दिसंबर सोलह पे आन पहुंचा। आप कहोगे पिछले ही कर लें, ये चेंज इन एस्टीमेट है, इसमें जो हुआ सो हुआ, जिस साल में सही होना है मतलब पता लग गया चेंज हुआ है, बस उस साल को सही करो और आगे फिर उस सही लेकर चलो, पीछे को जो होना था अंदाज़ा था हो गया, बस ठीक है छोड़ो।
ये I S eight के अंदर देखेंगे। कुछ मसाइल ऐसे हैं जैसे अकाउंटिंग पॉलिसी का चेंज, तो वापस पिछले सालों में जाते हैं, प्रायर ईयर एरर करेक्शन पिछले सालों में जाते हैं। ये जो चेंज इन एस्टीमेट है इसको जिस साल में आया बस उसको सही करना है, ठीक है? कोई मसला है तुम्हें? पक्की बात है जी?
ये जो रेजिडुअल वैल्यू ये तो एंड ऑफ the year उसने बताई है ना।
हाँ।
तो हम क्यों साल के हम इस साल के शुरू में तो साठ ही थी हमारे पास।
हम्म, साल के शुरू में भी यही है, साल के एंड पे भी यही है, क्योंकि इस साल की डेप्रिसिएशन अभी हमने निकालनी है और ये एसेट एंड पे अठहत्तर ला के देगा, ये अंदाज़ा है हमारा।
ये रीवैल्यूएशन सत्रह सोलह
बेटा साल के शुरू में यकम जनवरी पे ये साठ थी, क्या इकतीस दिसंबर पे ये साठ ही होगी? कंफर्म है? चेंज हो गया ना एस्टीमेट, वही तो मसला हुआ है। आप कह रहे हो इकतीस दिसंबर सोलह पे चेंज हुआ है, तो भाई सोलह की डेप्रिसिएशन अभी कैलकुलेट होना बाकी है ना, तो बस इस साल की डेप्रिसिएशन सही अंदाजे से निकालो। हमने कब कहा कि इस दिन खड़े होकर ही ये चेंज होगी तो इस दिन खड़े होकर ये सारा साल डेप्रिशिएट नहीं भाई, डेप्रिसिएशन हम वैसे ईयर एंड पे निकालते हैं और अंदाजे हैं ये सारे, दस साल चलेगा इतने रुपए आएंगे, बदल गया अंदाजा तो सही अंदाजे से डेप्रिसिएशन करो ना, गलत से करके यहाँ क्यों लाते हो? ठीक है, अंदाजे की बुनियाद पे डेप्रिसिएशन कैलकुलेट कर रहे हैं, तो इस साल के भी होना बाकी है, तो साल के एंड पे भी अंदाजा सही पता लग गया है, चेंज हो गया तो अंदाजा यही अज्यूम करेंगे ना, सही अंदाजा है, मतलब बदल गया अंदाजा तो उस बदले हुए अंदाजे को यूज करो, सही अंदाजे के हिसाब से डेप्रिशिएट करो, गलत वाला क्यों करते हो? ठीक है, ये फिर एरर होगा, एरर नहीं करना। एस्टीमेट के अंदर चलो चेंज आ जाए, माफी है, चेंज कर रहे हैं इसीलिए, लेकिन ये नहीं कि पता लग गया और फिर आप गलत वाला कर रहे हो, ये तो करती है ना फिर यूजर के साथ। जी चलें आगे। अच्छा जी, अब आ गया वो दिन जिसका आपको इंतजार था, इकतीस दिसंबर सोलह पर एक लाइन आपने खाली छोड़ी और लिखी रीवैल्यूड अमाउंट जी पाँच सौ छब्बीस, ये वाली यूज़ करनी थी। अच्छा भला सीधा साधा सीधा साधा सवाल चलना था, अगर रेजिडुअल वैल्यू साठ ही आ जाती तो। हाँ। कितना जी? पाँच सौ एक सौ बारह। कितने बच्चों ने ये सवाल अटेम्प्ट किया हुआ है? पास होने वाले हाथ खड़े हो गए थे। आई कैप की रिजल्ट वहाँ बाद में क्या फ़ायदा, आई कैप की परसेंटेज इतनी होती है। अच्छा बच्चों, एक सौ बारह का सरप्लस आ गया। अब, अब हम इकतीस दिसंबर सोलह वाले साल, इकतीस दिसंबर सत्रह के साल, सत्रह के साल की डेप्रिसिएशन निकालने लगे। तो इसके लिए अब वो ना तो पुराना पाँच सौ रेलेवेंट रहा है, ना पुराना चार सौ छप्पन रेलेवेंट रहा है, क्योंकि उसके बाद एसेट रीवैल्यू हो गया है और अब एसेट अकाउंट में पाँच सौ छब्बीस पाया जाता है। तो इसको अब डेप्रिशिएट करना है।
उसके बाद उन्होंने बता दिया था कि रेजिडुअल वैल्यू अठहत्तर है, अभी तक कोई नई चेंज का पता नहीं लगा, तो इस साल के एंड पर इसको माइनस करोगे अठहत्तर से ही डिवाइड। रिमेनिंग लाइफ दोबारा निकालनी है, लेकिन किस दिन? हाँ, रीवैल्यूएशन के दिन। ये एस्टीमेट चेंज के दिन निकाली थी, ये फिर करना पड़ रहा है। कैसी मुसीबत थी इस सवाल में। तो ये सवाल बड़े मज़े का है, इसीलिए दिया गया था, इसीलिए करवा रहा हूँ, ठीक है। यकम जनवरी पंद्रह से इकतीस दिसंबर पंद्रह और इकतीस दिसंबर सोलह, कितने साल गुजर गए? टू साल्स गुजर गए। तो टेन में से टू गुजर गए तो बाकी एट साल्स बाकी हैं, लेकिन साथ ही आपको रोने की आवाज़ें आ रही हैं। अच्छा अब देखो बच्चों, सरप्लस की कोई रेजिडुअल वैल्यू नहीं होती, इसमें से कुछ माइनस नहीं होगा। ये भी गालिबन एक बार ज़बानी बताया अभी तक क्लास में, चलो आज आ भी गया। डिवाइड बाय एट, जी फरमाएं, फिफ्टी सिक्स और फोर्टीन, फोर सेवेंटी और नाइन्टी एट। उसके बाद जनाब इज़्ज़त माब मोहतरम सामीन जी सत्रह ही हैं। आगे बढ़ते हैं, अठारह का साल, अठारह के साल में दाखिल होते हैं और अठारह के साल के वो आखिर में हमें रीवैल्यूएशन नज़र आती है। बड़े सुकून से सोचते हैं कि वाह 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 छप्पन चौदह लिख लेंगे। ये सोच ही रहे होते हैं कि बम फटता है और पता चलता है ओ अठारह पे तो मैं साथ साथ ये भी तैयारी करा रहा हूँ, अगर ये ना होता तो नॉर्मल सवाल था ना, बता रहा हूँ। अब अगर एस्टीमेट इकतीस दिसंबर अठारह पे चेंज हो गया है तो इस चेंज एस्टीमेट को यूज़ करना है और सही वाली डेप्शन निकाल कर इकतीस दिसंबर अठारह पे लेके आनी है। ये अपनी जगह कायम रहेगा, ये फेयर वैल्यू इकतीस दिसंबर अठारह की है। ये अंदाज़ा था, पहले कौन सा आपको बिल्कुल एग्जैक्ट था, हो गया चेंज तो जब हो गया चेंज तो चेंज वाला यूज करेंगे, ठीक है। लेकिन ये अंदाज़ा नहीं होता, ये प्रोफेशनल वैल्यूअर जाके फेयर वैल्यू आपको मार्केट की उतारा है, इतने कि आप बेच सकते हो आज, इसलिए ये अपनी जगह पे कायम रखना है, इसको कभी नहीं छेड़ना, ठीक है। कुछ कुछ समझ आना शुरू हो गई अब, चलो यही कॉन्सेप्ट है, बार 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 मुख्तलिफ सवालों में मैं करता रहूँगा इंशाल्लाह, क्योंकि बात एक बार की जाती है फिर उसके बाद पक्की की जाती है बार बार कर। जी सिक्सटी फोर, तो भाईजान भैनों ते भरावो, ये यकम जनवरी अठारह भी कह सकते हैं और इस दिन वो हादसा हो गया। इसको ना इकतीस दिसंबर को नहीं करना चाहिए मुझे, ये ऐसे करना चाहिए, ये ठीक है। एस्टीमेट चेंज आ गया, ये क्योंकि इकतीस दिसंबर पंद्रह पे थोड़ा ही आया है, इकतीस दिसंबर सोलह पे था, हम उठा के यकम जनवरी सोलह पे ले आए। इकतीस दिसंबर अठारह पे था, हम उठा के यकम जनवरी अठारह पे ले आए। ठीक है ना, सही है। अब ये बुक वैल्यू तो हमें रेडीली अवेलेबल है। अब हमने क्या करना है, डेप्रीसिएशन जो निकालनी है, मैं अभी डेट नहीं लिख रहा ताकि आप कंफ्यूज ना हो। अब इस साल की डेप्रीसिएशन सही अंदाजे से निकालें, बा-, बात पॉइंट पकड़ गए हो। चलो तो अब चार सौ सत्तर है जनाब, और सही वाला मतलब नए वाला एस्टीमेट डिवाइडेड बाय, अब रिमेनिंग लाइफ किस दिन निकालनी है, एस्टीमेट चेंज के दिन। देखो मैं डेट अलग अलग, ये एस्टीमेट चेंज के दिन, ये रिवैल्यूएशन के दिन, ये एस्टीमेट चेंज के दिन, अब आगे फिर, लेकिन वो शायद आगे जाना ही नहीं होगा मेरे ख्याल से। चलो देखते हैं। बहरहाल, बहरहाल यकम जनवरी पंद्रह से इकतीस दिसंबर पंद्रह, इकतीस दिसंबर सोलह, इकतीस दिसंबर सत्रह, जिसको यकम जनवरी अठारह भी कहते हैं। कितने साल गुजर गए? तीन गुजर गए, तो बाकी सात। और नाइन्टी एट को पकड़ो, इसकी कोई रेजिडुअल वैल्यू नहीं होती, बस ये बेचारे के साथ तो नशर ही करना है आपने। और ये है अठारह वाले साल की डेप्रीसिएशन जी फिफ्टी एट। देखो वैसे ही मैं बात कर रहा हूँ, रेजिडुअल वैल्यू चूंकि कम हो गई है तो डेप्रिसिएशन अमाउंट बढ़ गई होगी, तो डेप्रिसिएशन एक्सपेंस भी इसीलिए बढ़ा है। अच्छा चलो छोड़ो छोड़ो छोड़ो, नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं, आंसर बताएं। ये राउंडिंग कैसे फोर्टीन ही रहा होगा, फ़र्क तो पड़ना था लेकिन इतना थोड़ा फ़र्क पड़ा होगा कि नज़र नहीं। लो जी सही, नए वाले से, मतलब आजकल वाले सही, जो नया अंदाज़ा है उसको हम रिसेंट को सही मान रहे हैं अब, तो आजकल वाले रिसेंट रिसेंट अंदाजे के मुताबिक इतना डेप्रिशिएट होकर ये इकतीस नंबर अठारह पे मौजूद है। और अब वो ये कह रहा है करो मैनू रीवैल्यू, हमने कहा कर देने हैं तीन सौ दस, तो एक लाइन खाली और रीवैल्यूड अमाउंट तीन सौ मैनू दस के तीन सौ दस से सरप्लस, ओ ओ नो लॉस आ गया इतना कि सारे सरप्लस को खा गया, गम गम छा गए और खुशियां खा गए। ओए होए शेर बन गया, गम छा गए खुशियां खा गए। और एंट्री तो अठारह तक करनी है, शुक्र शुक्र शुक्र, आगे नहीं कर रहा मैं वर्किंग अब। वैसे बाय the way आगे चलना हो तो चल तो लोगे ना, यानी यानी अठारह में जब उन्नीस की जब डेप्रिसिएशन निकालने लगोगे तो फिर ये तीन सौ दस यूज़ करना है और रिमेनिंग लाइफ इस दिन दोबारा निकालनी है। ठीक है, सही है। पता नहीं रिक्वायरमेंट क्या है, फिलहाल छोड़ो, फिलहाल तो ये वर्किंग पूरी हो गई है। इस वर्किंग में कोई मसला है तो बताएं।
हैं जी, अब ये क्या हो रहा है पता है आपको? ये चीज मेरे अजीज, लो जी टोकन डाल गया, नई बारी आ गई। सर आपको सब कुछ ही पता है? हाँ सब कुछ ही पता है, सब कुछ। बच्चों प्लीज़ खामोश रहेंगे, जिसका नहीं पता सरप्लस है कि लॉस है। जी बेटा जिसका टाइम हो गया बस अल्लाह पाक उसके लिए आसानियाँ करे, उसको जाने दें, जाने वाले को कोई नहीं रोक सकता और जाने वाले के साथ जाया भी नहीं करते, ठीक है। अच्छा जी, अब सवाल कौन सा है? क्या कह रहे? छोड़ने जाते हैं। चलो फिर आप ज़रा बाहर इंतज़ार करो, हम फ्री होके आते हैं, क्योंकि जो चला जाता है हम फ्री होकर ही जाते हैं उसकी तरफ, और फिर जब एक बार दबा आते हैं फिर तो बस अल्लाह माफ़ करे। तो इसलिए अपनी आखिरत का फ़िक्र किया करो, क़यामत वाले दिन तो कोई नेकी नहीं देगा, माँ बाप बहन भाई बीवी बच्चे। ओके जी, यकम जुलाई 2015। लो जी यकम जुलाई वाला कंडा भी कट ही दें, दो सवालों में मिटा मिटा के थक गया, अब इलीगल वाले 10 मिनटों में ये करूँगा मैं। तो कॉस्ट कितनी है जी? 360, 12 साल लाइफ, रेजिडुअल वैल्यू नील और स्ट्रेट लाइन मेथड। चलो रेजिडुअल वैल्यू से जान छूटी। कितना जी? 300। डेप्रीसिएशन की बारी आई तो 360 डिवाइडेड बाय 12 किया, लेकिन ये पहली बार कर रहा हूँ जी मैं आपके क्लास में, इसलिए जिसने जाना है वो जाए, ठीक है। पहली बार साढ़े साढ़े होता रहेगा अब इस सारे सारी वर्किंग में, साढ़े नौ, साढ़े ग्यारह, साढ़े सात, आधा साल हो गया ना। अभी बताता हूँ क्या, पहले आंसर बताएं। आंसर खामोश। अच्छा बच्चों प्लीज़ इधर देखें, बाकी सब तो कॉमन है, लेकिन रिमेनिंग लाइफ ऑफ इक्विपमेंट जो है वो एस्टीमेट की गई है 15 और 10, इन 16 एंड 18। शुक्र है उसने एट 31 दिसंबर नहीं बोला। इन 16 का मतलब ड्यूरिंग 16, इन 18 का मतलब ड्यूरिंग 18, लेकिन 16 और 18 में एस्टीमेट चेंज इधर भी आ गया।
अब ये शुक्र अल्लाह का कि ये ड्यूरिंग वाला केस है, इकतीस दिसंबर वाला होता तो 16 के अंदर जो 15 साल आए हैं हमें उसको यकम जनवरी पे ले जाने के लिए 16 करना पड़ता, और जो 18 के अंदर 10 साल लाइफ आई है इसको हम प्लस वन करके 11 करते, लेकिन शुक्र है ऐसा नहीं हुआ। खैर फिलहाल तो इकतीस दिसंबर 16 पर एसेट क्या हो रहा है, रीवैल्यू, लेकिन इससे भी पहले 16 के अंदर लाइफ बदल के 15 रह गई, रिमेनिंग लाइफ। देखो चेक कर लो बेशक, अगर एसेट की लाइफ 12 थी, एक साल गुजरा तो रिमेनिंग कितनी होनी चाहिए थी, 11। वो क्या कह रहा है, रिमेनिंग कितनी हो गई है अब, 15। ये 2016 के लिए कह रहा है, तो एस्टीमेट चेंज हो नहीं गया। अब ये 16 में जिस वक्त मर्जी हुआ है हमने इसको 16 के स्टार्ट पे लाना है, तो वही वाला काम इधर भी करेंगे, इसलिए तो वर्किंग भी वही कॉपी की। तो अब 16 की डेप्रीसिएशन जो है वो चेंज एस्टीमेट के हिसाब से कैलकुलेट करनी है, और ये बुक वैल्यू यकम जनवरी 16 की मेरे लिए अब रेलेवेंट हो गई है। बिल्कुल देखो उसी तरह से सवाल चल रहा है, ठीक है। और रिमेनिंग लाइफ भी इस दिन खड़े होकर हमने नहीं, उसने बता दी है, जी हाँ, लेकिन है इसी दिन की, चलो स्टार में लगा देता हूँ।
बता दिया निकालना
आज हम नहीं निकालेंगे क्योंकि वो बात नहीं लिखी हुई, there is no change in life, बल्कि वो कह रहा है द लाइफ इज दिस।
वो बताया।
तो जब वो कह दे खुद, बातें बताई हुई यूज होती हैं, ठीक है, बार बार। जी बच्चों, डेप्रीसिएशन के लिए 345, रेजिडुअल वैल्यू कोई नहीं है, बोलो शुक्र है, लेकिन लाइफ कितनी है? अच्छा हो ये भी शुक्र है। टेस्ट वाले सवाल में तो एक और मसला भी था।
पॉइंट फाइव
अगर मिसाल के, अगर मिसाल के तौर पे आपको रिमेनिंग लाइफ खुद निकालनी पड़ती, कोई और मतलब मिसाल के तौर पे रेजिडुअल वैल्यू यहाँ पे भी चेंज होती, तो क्या होता? वही होता जो मंजूर खुदा होता। क्या होता? छः महीने गुजरे थे, आप कहते छः गुजर गए, बारह थे, रिमेनिंग अब साढ़े ग्यारह है, तो साढ़े ग्यारह से काम चलना था। ये इंशाल्लाह कल वाले सवाल में आ ही जाएगा, लेकिन फिलहाल तो नहीं हुआ। फिलहाल बचत क्यों हो गई? चुप, बचत इसलिए होगी कि रिमेनिंग लाइफ हमने नहीं निकाली कि साढ़े ग्यारह कहते, उसने खुद बता दी कि इस दिन खड़े होकर रिमेनिंग लाइफ, मतलब ड्यूरिंग सोलह उसने कहा पंद्रह है, तो हम इस दिन पे ले आए उसको, ठीक है।
बता दिया।
ओ एथो लंग गया, ये तो एक मिनट में हो जाएगा। मैंने तो कहा ये समझाना है, ये कल है इंशाल्लाह। जी बोलो जी बोलो आप पूरा साल ट्वेंटी और कितना आ गया?
Three five two
320। अब एक लाइन खाली छोड़ी और इसको पकड़ा जाके दो सौ तुस्सी, तो दो सौ तुस्सी और तीन सौ अस्सी, सॉरी तीन सौ बाईस, पहली बारी ही लॉस आ गया। ये तो पहले हमने देख लिया है ना एक बार, कोई बात नहीं जी। इधर देखें सब बच्चे, लॉस आ गया। ये लाइन थोड़ी सी भाई आगे लगेगी, ये पुरानी working as it is copy ना हो सकी, कोई बात नहीं। 42 का लॉस है और यही इधर भी आ गया, कोई मसला। ये लाइन यहाँ से भी उड़ा दो, ये भी आगे आ गई। अब डेप्रीसिएशन करनी है, लेकिन अगेन वही मसला है, ये 31 दिसंबर 16 पर एसेट रिवैल्यू हो गया है, तो अब अगली डेप्रीसिएशन के लिए 280 चाहिए और रिमेनिंग लाइफ हमने निकालनी है। अब रिमेनिंग लाइफ 12 से नहीं 15 से निकालनी है। पिछली बार उसने 15 कर दी थी ना, अब वो 15 ही लाइफ यूज हो रही थी, तो आगे रीवैल्यू हो गया, तो अब उसी में से माइनस करें तो 15 में से एक गया तो 14 आगे, नशर कर दो। हालांकि एंट्री नहीं करनी, लेकिन प्रूवन है कि वर्किंग में ये काम ज़रूरी करते हैं हम। जी बोलें, 20 और 3 पॉजिटिव।
twenty three
जी फरमाएं, 260 और
two sixty thirty nine
एंजॉइंग विद उमैर एंड ढेर सारे अदर्स ढाई तीन। जी एंजॉइंग, ओके ओके। देखो भाई मैंने कुछ नया करवाया आज, जो सवाल आपकी तरफ गए हुए हैं मैं चाहता हूँ आप उन्होंने तसल्ली है। मुश्किल काम है, बहुत मुश्किल काम अब गुजर गया, अब बस रोज़ एक ज़्यादा सवाल प्रैक्टिस कर करके ऐसे ही काम ख़त्म है, मुश्किल काम हो गया। लेकिन अब आप ये कर लो ना, ये मुश्किल काम सारे आप भी बैठ के एक दिन में एक सीटिंग में कर डालो, ताकि आप भी कहो ऐ पे है मुश्किल साइड दे। नेक्स्ट, 18 के साल में भी रीवैल्यू हो रहा है, लेकिन वही मसला है, लाइफ बदल गई है। अब रिमेनिंग लाइफ वैसे तो तकरीबन कोई आपने अभी बताई है कितनी, चौदह, चौदह तेरह होनी चाहिए थी, चौदह तेरह, लेकिन वो कह रहा है 10,
तो दस ही मानेंगे।
तो मसला बेटा। अच्छा तो अब 31 दिसंबर 18 पे वो कहता रहे हम तो उसको लाएंगे यकम जनवरी 18 पर उठाकर, ये एस्टीमेट चेंज हुआ है, तो ये बुक वैल्यू चाहिए। हाँ रिमेनिंग लाइफ इस दिन ज़रूर निकालते, पर उसने खुद बता दी है, तो खुद बता दी तो उस वाली यूज़ करेंगे। 260 डिवाइडेड बाय 10 सवाल में गिवन है, और नशर भी कर दो
thirty nine ten
जी,
six
24 ही कर लो जी,
two forty two
230, अभी मैंने रिक्वायरमेंट भी करवानी है।
thirty
और
थर्टी फाइव
अच्छा यहाँ पे 26 ने लॉस, आ, कितना बच गया? थर्टी। अब रीवैल्यू करते हैं, ठीक है। अब जनाब बुक वैल्यू आ चुकी है, अब रीवैल्यूड अमाउंट उठाओ, दो सौ पिछहत्तर और माशाल्लाह पिछले में सरप्लस लॉस सरप्लस है, नहीं सरप्लस लॉस है, इसमें लॉस सरप्लस है, तो आई के आपने दोनों चीज़ें चेक की हैं। अच्छा सवाल जी, सरप्लस है लॉस है? अच्छा सरप्लस पे सरप्लस भी आ सकता है कभी, ये है ना आ जाएगा ये तो हो नहीं सकता, यह नहीं हो सकता, ऐड कर देना, लॉस पे लॉस आए तो उसमें जाके ऐड कर देना, सिंपल। अब इधर देखना, अभी आपस में बात नहीं करनी, मैं बता रहा हूँ, ये लास्ट वार्निंग है आप लोगों को जी। ये फीमेल स्टूडेंट्स को कहा, अब उनको पता है जिनको कहा जी। Forty one, thirty five zero six. अच्छा जी, अब ना मैं ये चाहता हूँ कि आप लोगों को छुट्टी दी जाए पाँच मिनट बाद, ये मेरी चाहत है, दिली ख्वाहिश है। अच्छा अब अगली बात, मैं ये भी चाहता हूँ कि आपको रिक्वायरमेंट दूसरी भी पढ़ा दूँ। ये ए रिक्वायरमेंट हो गई जी, उसने मांगी थी डेप्रीसिएशन। रिक्वायरमेंट बी ज़रा पढ़ लें, रिक्वायरमेंट बी पढ़ते हैं। मैं अभी वो तस्वीर एंड पे खींचना ना, कट्ठी एक सवाल की कट्ठी खींच, एक मिनट, सवाल, सवाल के अंदर कट्ठी तस्वीर खींच। Prepare entries to record revaluation in अठारह, बस। आगे फिर उसने उस दिन की तरह बताया, पागल ना हो जाना। Entries to record depreciation expense, incremental depreciation, elimination of expression are not required. Entries, आगे वो कह रहा है बच्चों को कुछ पता नहीं है। एंट्रीज प्रायर टू अठारह आर आल्सो नॉट रिक्वायर्ड, पिछली आना शुरू कर देना, सिर्फ अठारह के साल की रीवैल्यूएशन की एंट्री कर दो। चीख चीख के बोल रहा है, यानी, यानी कि एक ये और एक ये, और अब ये आपके लिए तो लेफ्ट हैंड का काम है। ये, ये मैं आपको एंट्री करके दे रहा हूं, ये सिर्फ एक एंट्री मांगी। प्लीज बेटा चुप कर जाएं प्लीज। जर्नल एंट्री और केड़ी, कर्नल एंट्री,
सर रिकॉर्डिंग होती है।
रिकॉर्डिंग हो रही है, सॉरी जी। इकतीस दिसंबर दो हज़ार अठारह पर एसेट प्लांट, प्लांट क्या हो रहा है, रियल सरप्लस क्या हो रहा है, वो debit, profit and loss, loss जा रहा है डेबिट। तो हमने कहा जी, अ, तरतीब अगर वर्किंग की करनी है तो ये लो, प्लांट सबसे पहले क्रेडिट किया हमने, 102 से। फिर रीवैल्यूएशन सरप्लस हमने डेबिट किया 84 से, P N, P N L debit किया 18 से। और ये एंट्री भी कर दो, ये भी बी पार्ट ही चल रहा है। और 31 दिसंबर 2019 पर ये एंट्री कर लेते हैं, 18 पे, सॉरी एक मिनट सब्र कर जाओ, चुप कर जाओ। एसेट, इक्विपमेंट एसेट का नाम बढ़ रहा है कम हो रहा है? एक बार मैं ये लिख लूँ ना, फिर मैं यही हूँ आप लोगों के जवाबों तक। जी सर, अभी आपने क्लास का नमाज का बहाना करके भाग जाना है, हमें सब पता है। रीवैल्यूएशन, हाँ भाग जाना है। फिर रीवैल्यूएशन सरप्लस क्रेडिट 6 से और पी एन एल क्रेडिट 35 से। और आखिरकार पियानो वाला सवाल ख़त्म हुआ, खबरनामा ख़त्म। जी एक मिनट, एक मिनट, अभी प्लीज़ ना बोलिए, अब कल के लिए मैंने आइडेंटिफाई कर लेना जिनको नहीं बैठने देना, क्योंकि आज बहुत डिस्टर्ब किया आप लोगों ने। जी बेटा क्वेश्चन, उसने क्या लिखा हुआ है पढ़ो रिक्वायरमेंट में। मैंने चीख चीख की रिक्वायरमेंट पढ़ाई और ये भी कहा था वो भी चीख रहा है, मैं भी चीख रहा हूँ। बेटा उसने कहा एलिमिनेशन की एंट्री नहीं करनी तो नहीं करनी, ठीक है।
सर ये अगर ना चेंज करते सिक्सटी फोर ना करता
तो मैंने स्टार्ट में बताया था कुछ भी ना होता,
तो सेवेंटी एट को ना माइनस करता।
नहीं फिर 78 ही चलता, अगले सारी जिंदगी 78 ही चलता रहता। होमवर्क क्या है? ओए होमवर्क, हर आपका हर बोला हुआ जम, जुमला आप लोगों की छुट्टी से आपको दूर करता जा रहा है। हर जुमला आपका मुंह से इस वक्त निकलने वाला आपको आपकी छुट्टी से दूर करता जा रहा है। खामोश हो जाए तो अगले 15 सेकंड में छुट्टी है। आपका होमवर्क 1 है के एल वाला सवाल, उसमें नोट बनाना है। आपका होमवर्क नंबर 2 है ये जो मैंने आपको दिखा दिया, जो असल में टेस्ट था, असल में टेस्ट जो मैंने ये पास पेपर का सवाल नाम बदल के डाल दिया था, सरप्राइज। ये वाला सवाल जो है इसका नोट मैं इंशाल्लाह कल खुद बनवाऊंगा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप कुछ भी ना करके आए, हाड़ हरामों की तरह कल वापस आए हों ऐसे ही मुंह उठा के। ये वर्किंग आप लोगों ने कम से कम कर लेनी है। दो अलग एसेट्स हैं, दोनों रीवैल्यूएशन मॉडल पे हैं और ये वाला खाता उधर भी है, एस्टीमेट चेंज भी आ रहा है और देखना, ठीक है, और साढ़े वाला चक्कर भी है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो ये करके, और बिल्कुल इजाज़त है आप लोगों को कि आप नोट को ट्राई कर लें, कोई गुनाह नहीं है, कर लीजिएगा। हाफ लेक्चर में मैं ये करवाऊंगा, अगले हाफ लेक्चर में कुछ ना कुछ फिर नया शोशा छोड़ेंगे। ठीक है जी, अल्लाह हाफिज़।